Hello welcome in की स्टडी 1024 मैं हूं अरुण कुमार यादव और इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं क्लास एट्थ की एक्सरसाइज 2.1 जिसमें हमें करना क्या है, हमें कुछ इक्वेशंस गिवन है, इनको हमें सॉल्व करना है। तो देखिए, जो इक्वेशन का फॉर्म होती है इक्वेशन की, वो कैसी होती है, बीच में इक्वल टू का साइन होगा और जो साइड लेफ्ट में होगी उसे हम बोलेंगे लेफ्ट हैंड साइड, जो साइड राइट में होगी इक्वल टू के साइन के उसे हम बोलेंगे राइट हैंड साइड, यानी कि आरएचएस। हमें करना क्या होता है, आपको एक बात याद रखनी है सबसे पहले कि इसमें आपको एक्स वाई जेड या जो भी वेरिएबल गिवन है वो अगर निकालना है तो आप उस वेरिएबल को एक तरफ अकेला बचाओगे और बाकी उसके साथ जो भी है उसको आप दूसरी साइड ले जाओगे। दूसरी साइड ले आने के लिए कुछ रूल्स हैं। अगर जो नंबर प्लस में है उसको आप दूसरी साइड ले आ रहे हो तो माइनस में जाएगा। इसी तरह से जो माइनस में है उसको दूसरी साइड ले जाओगे तो प्लस में जाएगा। मल्टीप्लाई वाला डिवाइड में जाएगा और जो डिवाइड में है वो दूसरी तरफ मल्टीप्लाई में जाएगा। आपको इतनी बात याद रखनी है, बाकी सारे सवाल आसानी से सॉल्व हो जाएंगे। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर सबसे पहला जो क्वेश्चन है इसमें है x minus two equal to seven. ठीक है, तो अगर हम ये रूल ना लगाए थोड़ी देर के लिए, इसको समझने की कोशिश करें कि ये क्या क्या रहा है, तब भी हम आंसर निकाल सकते हैं। ठीक है, और समझना बहुत जरूरी है कि इसका मतलब क्या है। देखिए मैं आपको समझाता हूँ। यहाँ पर x क्या चीज है, x है कोई भी नंबर जो अभी हमें नहीं पता। ठीक है, तो x minus two equal to seven है, तो इससे आपको ये समझ में आना चाहिए कि कोई एक नंबर है उसमें से अगर हम दो माइनस करते हैं तो हमें सेवन मिलता है। तो आप आसानी से सोच सकते हैं ऐसा कौन सा नंबर है जिसमें से दो माइनस करने के बाद सेवन मिलता है, तो जाहिर सी बात है नाइन। ठीक है, नाइन में से अगर आप टू माइनस करोगे तो सेवन मिल जाएगा। तो हम ऐसे भी सोच सकते हैं। अब हम अपना तरीका लगा के यहाँ पे देखते हैं कि नाइन आता है कि नहीं। ठीक है, मैंने क्या कहा था, जो भी वैल्यू हमें निकालनी है जिसकी वैल्यू वो अकेला एक तरफ बचा लो आप। तो यहाँ पे x की वैल्यू निकालनी है, x अकेला बचेगा, बाकी दूसरी तरफ हम ले जाएंगे। तो सेवन पहले से ही दूसरी तरफ है, वो अपनी जगह रहेगा। अब देखिए यहाँ पर जो टू है उसके पहले क्या है, माइनस, और माइनस वाली चीज उस तरफ कैसे आती है, प्लस में, यानी जो माइनस टू है ये प्लस टू में जाएगा। तो यहाँ से x की वैल्यू कितनी आएगी, सेवन प्लस टू यानी कि नाइन। ठीक है, और हमने थोड़ी देर पहले भी जो तरीका था उसमें भी नाइन ही आया था। ठीक है, इसी तरह से इसका सेकंड क्वेश्चन है, इसमें है y plus three equal to ten. तो इसको अगर हम जनरली सोचे तब भी हम आंसर पता लगा सकते हैं। ठीक है, y मतलब क्या, y कोई नंबर है जो अभी हमें नहीं पता, तो y में यानी एक नंबर में अगर हम थ्री जोड़ें तो हमें टेन मिलता है। तो ऐसा कौन सा नंबर होगा जिसमें थ्री ऐड करने के बाद टेन मिलेगा, seven. Seven plus three equal to ten. अब हम देखते हैं इस तरीके से। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए y की वैल्यू निकालनी है, y अपनी जगह रहेगा, टेन अपनी जगह रहेगा, और जो y के साथ है ये प्लस में है। ठीक है, y plus three, तो ये कैसे जाएगा यहाँ पर माइनस में, तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टेन माइनस थ्री यानी कि सेवन।
आपको ये जो साइन देखना है उस तरफ़ ले जाने के लिए, जिस नंबर को आप उस तरफ़ ले जा रहे हो, उसके लेफ़्ट में क्या साइन है वो देखना है, ठीक है? तो यहाँ पे देखिए इसका जो थर्ड पार्ट है, इसमें हमें six is equal to z plus two given है। तो यानी कि हमें जेड निकालना है तो जेड को हम अकेला बचाएँगे, बाकी सब दूसरी तरफ़ शिफ्ट कर देंगे, ठीक है? तो इसके साथ क्या है? प्लस टू प्लस टू के लेफ़्ट में क्या है? प्लस का निशान है तो ये जाएगा माइनस में। सिक्स माइनस टू यानी कि four is equal to z. आप ऐसे भी सोच सकते हैं कि एक नंबर है, उसमें जब दो जोड़ा जाता है तो छह मिलता है तो नंबर क्या होगा? चार। चार में दो जोड़ोगे, छह मिल जाएगा। ठीक है, इसका जो फोर्थ पार्ट है, इसमें है three by seven plus x equal to seventeen by seven. तो यहाँ से अगर हम एक्स की वैल्यू निकालेंगे तो ये तो अपनी जगह रहेगा, ये जाएगा माइनस में। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर जो ये माइनस में जा रहा है, इसलिए नहीं जा रहा कि यहाँ पे प्लस का निशान है, वो इसलिए जा रहा है क्योंकि इसके लेफ़्ट में यहाँ पे प्लस का निशान है। मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि हमेशा हमें निशान कौन सा देखना है, नंबर जो हम उस तरफ़ ले जाएँगे उसके लेफ़्ट में क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर प्लस है, इसलिए ये माइनस थ्री बाई सेवन आया है, ना कि इस प्लस की वजह से, आपको याद रखनी है बात, ठीक है। मेरे कहने का मतलब है अगर मान लीजिए यहाँ पे माइनस होता और यहाँ प्लस होता तो हम ये माइनस वाली वैल्यू प्लस में ले आते, इस प्लस से कोई फर्क नहीं पड़ रहा, ठीक है। ये जो प्लस है ये एक्स का है, तो यहाँ पे देखिए एक्स अपनी जगह रहा इज इक्वल टू, यहाँ पर देखिए डिनोमिनेटर दोनों का सेम है। जब डिनोमिनेटर सेम होता है तो आपको एलसीएम वगैरह लेने की जरूरत नहीं है, सीधा सीधा जो हो रहा है वो कर दो, माइनस हो रहा है तो माइनस कर दो, प्लस हो रहा है तो प्लस कर दो। तो सेवनटीन माइनस थ्री यानी कि फोर्टीन, सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, तो यहाँ से कितना बचा यहाँ पे सिर्फ टू, तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, टू आ जाएगी, ठीक है। इसी तरह से जो इसका अगला पार्ट है उसमें हमें six x is equal to twelve दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जब दो नंबर ऐसे लिखे हों कि उनके बीच में कोई निशान ना दिख रहा हो हमें, मतलब चिपका के लिखे हों, तो उनके बीच में मल्टीप्लाई होता है, आपको ये रूल याद रखना है। मतलब सिक्स और एक्स के बीच में मल्टीप्लाई हो रहा है, और मैंने क्या कहा था, जो मल्टीप्लाई में होगा वो सिर्फ डिवाइड में जाएगा। तो यहाँ से आप देख सकते हैं एक्स की वैल्यू निकालनी है तो एक्स अकेला बचेगा, ट्वेल्व इधर, और जो सिक्स है ये आ जाएगा डिवाइड में, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, टू बाई वन यानी कि टू। आप ऐसे भी सोच सकते हो कि ऐसा कौन सा नंबर है जिसको सिक्स के साथ मल्टीप्लाई करने पे ट्वेल्व मिलता है, तो वो है टू। इसी तरह से यहाँ पे t divide by five equal to ten है, तो अगर हम टी की वैल्यू निकालेंगे, टेन अपनी जगह, फाइव डिवाइड में है तो डिवाइड वाली चीज़ उधर मल्टीप्लाई में जाती है, तो टी की वैल्यू आ जाएगी टेन इंटू फाइव यानी कि फिफ्टी। इसका जो अगला पार्ट है उसमें हमें two x divide by three equal to eighteen given है, तो इसको हम कैसे करेंगे, देखिए एक्स की वैल्यू निकालनी है, एक्स अकेला बचाओ बराबर एटीन अपनी जगह, डिवाइड बाई थ्री है, थ्री डिवाइड में है तो थ्री कहाँ जाएगा, मल्टीप्लाई में, और टू और एक्स को चिपका के लिखा गया एकदम, मतलब इनके बीच में आपस में मल्टीप्लाई हो रहा है, तो जो चीज़ मल्टीप्लाई में होती है वो डिवाइड में आती है, यानी टू कहाँ आएगा, डिवाइड में, तो टू वन जा टू, टू नाइन जा एटीन, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू मिल जाएगी नाइन इंटू थ्री यानी कि ट्वेंटी सेवन, नीचे वन बचा है, वन ना लिखो कोई दिक्कत नहीं है।
इसी तरह से जो इसका अगला पार्ट है, इसमें हमें y निकालना है तो y अपनी जगह रहेगा 1.6, ये जाएगा यहाँ पर मल्टीप्लाई में 1.5। तो y की वैल्यू देखिए 15 को पहले आप 6 से मल्टीप्लाई कर लो, 15 सिक्स जा 90 का जीरो कैरी हुआ 9, फिर 15 वन जा 15 और 9 जोड़ोगे तो 24, बट असलियत में 15 नहीं था, 1.5 था, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ एक के बाद डेसिमल और यहाँ एक के बाद डेसिमल, दोनों को मिला के दो के बाद डेसिमल, तो यहाँ पे एक दो, दो डिजिट आप छोड़ दो इस साइड से, ठीक है, और फिर डेसिमल लगा दो। तो y की वैल्यू ये आ गई हमारे पास 2.40। जो इसका अगला पार्ट है इसमें नाइन्थ वाला, उसमें हमें दिया है seven x minus nine equal to sixteen. अब यहाँ पे आप देखो सेवन और एक्स के बीच में मल्टीप्लाई हो रहा है और ये माइनस में है, तो हम क्या करेंगे, जो चीज़ पहले चिपका के लिखी हुई है मल्टीप्लाई में, इसको नहीं छेड़ेंगे, इसको आप ऐसे रहने दो, ठीक है। सिक्सटीन अपनी जगह, जो यहाँ पर प्लस या माइनस में है, ठीक है, उसको आप उस तरफ ले जाओ, प्लस में होगा तो माइनस में, माइनस में है तो प्लस में, ये माइनस में है तो यहाँ पे प्लस में जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, सिक्सटीन में आप नाइन जोड़ोगे ट्वेंटी फाइव मिलेगा आपको, बराबर में सेवन एक्स यहाँ बचा रहेगा, ठीक है। अब बात करते हैं एक्स की, ठीक है, तो यहाँ सिर्फ एक्स बचेगा, सेवन चला जाएगा डिवाइड में, क्योंकि यहाँ पर ये चिपका के लिखा मतलब मल्टीप्लाई में है, तो एक्स की वैल्यू यहाँ से आ गई twenty five divide by seven. जो इसका अगला पार्ट है इसमें fourteen y minus eight is equal to thirteen है, तो इसमें हम क्या करेंगे, देखिए पहले फोर्टीन वाई को आप नहीं छेड़ोगे, ऐसे ही रहने दोगे, थर्टीन अपनी जगह माइनस में है तो प्लस में जाएगा, ठीक है, इन दोनों को ऐड करोगे ट्वेंटी वन मिल जाएगा, तो फोर्टीन वाई की वैल्यू मिली ट्वेंटी वन, तो वाई की वैल्यू कितनी होगी, ट्वेंटी वन अपनी जगह, फोर्टीन और वाई के बीच में मल्टीप्लाई हो रहा है तो फोर्टीन कहाँ जाएगा, डिवाइड में, कट रहा है तो आप काट सकते हो, ठीक है, सेवन से कट जाएगा आसानी से, सेवन टू जा फोर्टीन और सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, तो वाई की वैल्यू कितनी आ गई, थ्री डिवाइड बाई टू। इसी तरह से इसका जो अगला पार्ट है उसमें हमें गिवन है seventeen plus six p equal to nine, तो सिक्स पी को हम यहीं रहने देंगे, नाइन अपनी जगह रहेगा। जो सेवनटीन है इसके लेफ्ट में कौन सा निशान है, प्लस का है, तो ये उस तरफ कैसे जाएगा, माइनस में। तो यहाँ से सिक्स पी की वैल्यू देखिए, अगर आप सेवनटीन में से नाइन घटाते हो तो आपको कितना मिलेगा, एट। सेवनटीन में से माइनस किया है, जिसमें से हम माइनस करते हैं ना उसी का निशान आता है, तो सेवनटीन में से माइनस किया है, सेवनटीन के लेफ्ट में माइनस है तो एट के लेफ्ट में भी माइनस आएगा, ठीक है। तो यहाँ से देखिए अब पी की वैल्यू जो होगी माइनस एट अपनी जगह, सिक्स और पी के बीच में मल्टीप्लाई है तो सिक्स कहाँ जाएगा, डिवाइड में जाएगा। अब टू से आप काटो, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, जो पी है उसकी value minus four divide by three. जो इसका अगला पार्ट है और आखिरी पार्ट है इसका ये, इसमें x by three plus one equal to seven by fifteen है, तो पहले हम क्या करेंगे, एक्स बाई थ्री की वैल्यू निकाल लेंगे, सेवन बाई फिफ्टीन अपनी जगह, ये प्लस वन गया माइनस वन में, एक्स बाई थ्री ऐसी रहने दो, ठीक है। तो ऐसे में क्या करते हैं, जब नीचे यहाँ पे डिनोमिनेटर वन है तो सीधा सीधा आप इसको इससे मल्टीप्लाई कर देते हो। ये ऐसे लिखो, माइनस ऐसे ही लिखो, फिफ्टीन इंटू वन फिफ्टीन लिखो। अब ये दोनों के नीचे क्या आ जाएगा, फिफ्टीन, ठीक है। तो ये एक्स डिवाइड बाई थ्री की वैल्यू हो गई, सेवन में से फिफ्टीन नहीं घटेगा, फिफ्टीन में से सेवन घटाओगे कितना बचेगा, एट। तो फिफ्टीन में से घटाया है, मैंने क्या कहा था, जिसमें से घटा रहे हैं उसी का निशान लगाते हैं। तो फिफ्टीन के लेफ्ट में माइनस था, माइनस आएगा, डिवाइड बाई क्या यहाँ पे फिफ्टीन है। एक्स की वैल्यू अगर हम निकालें तो minus eight divide by fifteen ऐसी रहेगा, जो ये थ्री है डिवाइड में, ठीक है, तो उस तरफ जाएगा मल्टीप्लाई में। तो यहाँ से हमें मिल जाएगा थ्री वन जा थ्री, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। तो यहाँ पे हमें क्या वैल्यू मिली, माइनस एट बचा हुआ है डिवाइड बाई फाइव, तो ये आ जाएगी एक्स की वैल्यू। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है, क्वेश्चन समझ में आए हैं तो इसको लाइक करें, शेयर करें एंड इस चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। Thanks for watching, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।